जय श्री राधे सभी को, राधा वल्लभ श्री हरिवंश। और आज मैं फिर गार्डन की सफ़ाई में लगी हूँ, क्योंकि मैंने सफ़ाई ना ऊपर के फ्लोर से ही शुरू करी है। तो मैं सोच रही हूँ पहले ऊपर का ही फ्लोर क्लीन कर दूँ। तो आज गार्डन का नंबर है। देख सकते हैं अभी जैसे बरसात गई है ना, तो singonium ने बिल्कुल जंगली तरीके से अपना विस्तार किया है, चारों तरफ फैल गया है, जिधर देखो उधर singonium. और नीचे जो पेड़ बुसी होना चाहिए ना, बुसी तो नहीं हुआ, लेकिन ये लंबाई में चल पड़ा। जहाँ इसने जड़ पकड़नी है, पौधों के गमलों के नीचे घुस गई हैं जड़ें। देखो अभी मैं आपको दिखाती हूँ कितनी लंबी लंबी इसकी जड़ें हो गई हैं। देखो मतलब जहाँ जहाँ इनको नमी मिलती चली जाती है। देखो यहाँ पे इस पे कैसे कितनी पक्की जड़ पकड़ रखी है इसने, ये यहाँ पे गमले पे दूसरे पे, ये स्पाइडर प्लांट का पेड़ है जो गमले में, तो उस पे। अब मैं इसको सबसे पहले मैंने यही हटाया और नीचे गमले में बिल्कुल पौधा नहीं रहा, पूरा लंबाई में चल पड़ा, जैसा मनी प्लांट चलता है ना, इस तरह चल पड़ा। तो अब मैंने कहा चलो इससे ना कई पौधे बना लेते हैं, क्योंकि इसमें रूट बहुत निकल रही हैं, तो छोटे-छोटे गमलों में लगा के एक लाइन तैयार हो जाएगी singonium की। और नहीं तो ऐसा भी हो सकता है कि किसी को गिफ्ट भी कर सकते हैं। और ये singonium का एक पेड़ आप लेके कहीं से लगा लीजिए, ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है, हर घर में आपको singonium मिल जाएगा। जो भी थोड़े बहुत पौधे लगाते हैं, सबसे सस्ता प्लांट होता है singonium का। और अगर आपने एक बार अपने गार्डन में लगा लिया ना, ये कभी नहीं मरता है। तो सबसे पहले तो मैंने ये एक पौधा रिपोर्ट किया, ये इस छोटे से गमले में था, बड़ा तो अच्छी चल रही है, दो कलर के पत्ते हैं इसके, वाइट और ग्रीन, और जड़ पकड़ लेता है अच्छी ये भी। तो ये मैंने मोस स्टिक लगा के इसमें लगा दिया था इसको। और अब ये देखो आप singonium की हालत, नीचे से पत्ते सारे सूख गए हैं। और ये वेरीगेटेड वैरायटी थी, मतलब जिस पे पिंक कलर के पत्ते भी थे इसमें, लेकिन अब इतनी बढ़ती लेके ऐसा लग रहा है कि ये जंगली हो गया है पूरा। अभी मैं इसको थोड़ा सा कटिंग करके इसी में लगा दूंगी, इसको कोशिश करूंगी। अभी जब अंदर से फूट के आएगा ना तो काफ़ी बुशी हो जाएगा। और इससे मैंने टोटल सिक्स गमले बनाए हैं, क्योंकि वेस्ट तो करना नहीं है जब ये चल जाएंगे। और ये बहुत इजी टू ग्रो प्लांट है, बिल्कुल चल जाएगा, बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि चलेगा नहीं चलेगा। आप ऐसे ही कटिंग करके इसको लगा दीजिए और ये बिल्कुल चल जाता है। ज़्यादा नहीं, एक महीने में इसमें नई पत्तियां निकल आएंगी। मैं आपको इनका रिजल्ट भी दिखाऊंगी जब इसमें नई पत्तियां निकल के आएंगी। तो सारी रूट जो इकट्ठी करके मैंने इस तरह लगा दिए गमलों में, जो ज़्यादा लंबी रूट थी वो काट दिए हैं। और ये मैंने बिल्कुल भी वेस्ट नहीं किया है, कुछ मैंने लगा ली हैं, कुछ मैंने अपने नेबर को दे दी हैं कि वो लगा लेंगे, क्योंकि फ्री में पौधे बन रहे हैं तो क्या बुराई है बनाने में। ये जैसा मैं एक पौधा लगा रही हूँ ऐसा ही इतना बुसी पौधा अगर आप ठेली वाले भैया से लेंगे वो कम से कम है फोर्टी रुपये का तो देंगे ही आपको, फोर्टी फिफ्टी भी दे सकते हैं।
तो आप इस तरह अगर आपके घर में भी लंबा लंबा सा singonium हो रहा है, उसको कटिंग करके कई प्लांट बना सकते हैं। तो मैंने वेस्ट नहीं किया है बिल्कुल भी पौधे को, सारे पौधों से ये सिक्स गमले तैयार कर दिए हैं। देख सकते हैं आप कितने सुंदर हो रहे हैं, कुछ दिन में बिल्कुल अच्छे से चल जाएँगे, तब भी मैं दिखाऊँगी। और अब आप देखिए जंगली हालत मनी प्लांट की। मैंने ये पौधा ऐसे ही उठा लिया आराम से, उठा रही थी, देखा तो ये इतने तो चारों तरफ़ जड़ें फैला रखी है। अब मैंने इसको एक ही हाथ से होल्ड कर रखा है और बड़ा मुश्किल हो रहा है, जड़ें निकाल रही हूँ गमले में से जहाँ जहाँ इसकी जड़ें गई हुई हैं, लेकिन लग नहीं रहा मुझे निकलेंगी, क्योंकि दूसरा मोर पंखी वाला पौधा ना गिरने को हो रहा है, तो ये लगभग मुझे लग रहा था गिर ही जाएगा। तो फिर मैंने इसको या तो टूटेगा पौधा या गिरेगा, फिर मैंने इसको यहाँ साइड में रख ही दिया है। अब आराम से करके निकालूंगी, क्योंकि ना कितना भी मैं इसको लपेट रही थी जब बारिश हो रही थी, लेकिन बारिश में तेज़ी से बढ़ता है और जड़ें भी तेज़ी से बढ़ती हैं, तो इसने पूरा ऐसे अलग-अलग गमलों में जाके जड़ें जमा ली, देखो इस तरह, और पूरा जंगली हो रखा है। देखो इसकी भी कटिंग करूँगी, कुछ इसके मोसी स्टिक के चारों तरफ ही लपेट दूँगी। देखो ये मैंने इस तरह अरेंज कर दिया है, पूरा एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा काट दिया है, फिर ग्रोथ हो जाएगी इसकी तो बहुत सारी। पता नहीं कैसे कहते हैं लोग हमारी मनी प्लांट नहीं चलती, मेरा तो पूरा जंगल हो रहा है। और ये जो पौधा मैं आज रिपोर्ट कर रही हूँ, पूनम दीदी आई थी, वो मेरे लिए इसको गिफ्ट में लेके आई थी। नाम मुझे नहीं पता है, लेकिन पत्तियों का कलर चेंज होता रहता है, कभी वाइट सी हो जाती है और कभी ग्रीन हो जाती है। जिस गमले से मैं मट्टी डाल रही हूँ इसी गमले में था ये, लेकिन अभी जड़ें फैल गई थी तो मैंने बड़े में शिफ्ट कर दिया है। और ये है एक अपराजिता। अब की बार मेरी जो अपराजिता थी जो मैंने खुद बीज से उगाई थी, उन पे एक कीड़ा लगा वाइट कलर का छोटा छोटा सा, तो मेरी अपराजिता दोनों ख़राब होगी। तो अब की बार मैंने नई अपराजिता ली है भैया से। और ये है एक ये जो कटिंग वाले पत्तों का पौधा, इसे मैं काफ़ी दिन से ढूंढ रही थी। एक दिन एक भैया बिल्कुल दो पत्ती का पौधा ले रहे थे, तो मैंने लेके छोटे गमले में लगा दिया था। ये थोड़ा बड़ा हो गया, अब इस पर बेल चल गई है, तो मैंने ये भी शिफ्ट कर दिया इसमें। और अब मैं लगा रही हूँ गुलदावदी की कटिंग। कटिंग क्या कहूँ, तैयार पौधे ही लिए मैंने, छोटे हैं, प्योद हैं, तो छोटे गमलों में ही लगाऊंगी ताकि मैं लाइन से लगा सकूँ और बहुत सारे फूल खिलें जब इन पे सर्दियों में, तो ये सुंदर लगे रखे हुए। तो मैंने उन भैया से लिए हैं आठ पौधे, सौ रुपये के छः दे के गए हैं वो। तो ये इस तरह के, इस तरह छोटी छोटी सी हैं अभी की तो कटिंग। वो बोल रहे थे कि एक महीने की कटिंग है लगी हुई है। और मेरे पास भी गुलदावदी का एक थोड़ा बड़ा पेड़ है, पिछले साल मैंने वो बड़े गमले में रख दिया था तो वो मरा नहीं है, मतलब अभी भी पिछले साल का चल रहा है। तो मैं भी सोच रही हूँ कि उसकी कटिंग कुछ लेके और मैं भी लगा के देखती हूँ अगर चल पाएंगी तो। तो आठ पौधे तो ये हो गए हैं जो मैंने भैया से लिए थे।
और कुछ मैं कटिंग लगाऊँगी और फिर एक पूरी लाइन लगाऊँगी गार्डन में, जब फूल खिलेंगे तो सुंदर लगेंगे। क्योंकि हम देखते हैं ना कई बार लाइन से फूल खिले रहते हैं तो बड़े सुंदर लगते हैं। टाइम तो लगेगा लेकिन हाँ ये क्योंकि ज़्यादा बड़ा पौधा लेते हैं तो महँगा भी मिलता है। अब सस्ते लिए हैं तो केयर करूँगी तो इनकी ये हो जाएँगे फूल देने लायक जब तक इनका समय आएगा। और सर्दियों से लेकर फिर ये मार्च तक फूल देते हैं गुलदावदी। तो मार्च तक इनमें देखते हैं कितने फूल खिलेंगे, वो भी आपके साथ शेयर करूँगी आगे वीडियो में। और बस अभी तो मैंने गार्डन से ही सफ़ाई शुरू करी है। गार्डन मतलब धीरे धीरे करके गार्डन कर रही हूँ, फिर अभय का रूम होगा, उसके बाद नीचे जाऊँगी। इतना दिवाली धीरे धीरे नज़दीक आ जाएगी सारे त्यौहार और सफ़ाई भी क्लीन होती चली जाएगी, सफ़ाई भी मतलब निमटती चली जाएगी। और ये दो मैंने लिए थे करोटन के पौधे, पतले वाला करोटन एक मेरे पास था पहले से, दो और मैंने लिए हैं। थोड़े सस्ते मिल रहे थे और मैंने सोचा चलो ले लेती हूँ, लगा देती हूँ, क्योंकि पौधों का तो शौक़ आपको पता है मुझे है ही। तो ये अच्छा लगता है पौधा हमेशा, मुझे वही पौधे ज़्यादा पसंद है जो हमेशा ग्रीन रहते हैं। तो ये दोनों भी मैंने लगा दिया। और ये छोटे वाले गमले हैं, बहुत बड़े गमले नहीं हैं, प्लास्टिक वालों से थोड़े से बड़े हैं, मट्टी के हैं। और जो ये जिनमें से ये निकले हैं ना क्रोटन के पौधे, थैलियाँ, इनमें मैं लगाऊँगी गुलदावदी की कटिंग। और ये जो गमले खाली हुए हैं दो तीन, इनमें से पौधे ही निकाले हैं मैंने, इनमें भी मैं गुलदावदी की कटिंग लगाऊँ। चलो कटिंग लेने चलते हैं पहले। तो देखो ये है यहाँ पे एक, ये मैंने गुड़हल के पौधे में रख दिया था, तो ये अच्छा सा खूब हो रहा है, फैल रहा है। तो इसकी मैं ये आगे आगे की सारी टिप काट दूँगी तो ताकि ये अच्छी सी ग्रोथ ले लेगा। और फिर इसको लगाते हैं, देखते हैं कैसा हो पाएगी या नहीं हो पाएगी। एक दो तो हो ही जाएगी सक्सेस। मुझे बहुत ज़्यादा तो नहीं लगानी, मैं ज़्यादातर एक ही गमले में लगा दूँगी जिससे बूसी सी कटिंग हो, क्योंकि जो नर्सरी वाले होते हैं तो वो तो एक बिल्कुल एक ही स्टेम लगाते हैं एक जगह। अब मैं देखती हूँ जितनी अच्छी इनमें से सही सही होंगी वो लगा दूँगी। तो लेके आ गए जी कटिंग और अब शुरू करते हैं लगानी। तो देखिए आप, ये जो इसके आगे आगे की टिप है ना वो मैं काट लूँगी। जैसे ये है इसकी टहनी, यहाँ से कटिंग करके इसकी और इसके नीचे के पत्ते हटा देंगे इस तरह काट के, जो अच्छी अच्छी सी हैं मजबूत सी, इस तरह करके सारी मैंने काट ली है। ये डंडी तो फेंक दूंगी और चाहे तो इसे भी काट दूंगी, अगर होएगी तो हो जाएगी। और नीचे के देखो इस तरह पत्ते हटा लेंगे और इस तरह एक हाथ में पकड़ते चले जाएंगे, नीचे नीचे के पत्ते सब हटा देंगे इस तरह। जितने टहनी हमें मट्टी में गाड़नी है ना उतने पत्ते हम हटा देंगे, इसके ऊपर के थोड़े से छोड़ देंगे, क्योंकि खाना बनाने के लिए भी चाहिए और ज़्यादा बर्डन नहीं देते हैं पौध पे पत्तों का, तो इसलिए इसलिए मैंने तीन चार कटिंग ले ली है ये हाथ में।
और अगर हो जाएँगी तो अच्छी बुसी हो जाएँगी तो अच्छी बात है। अगर चाहूँगी तो फिर सेपरेट कर सकती हूँ निकाल के। और बीच में एक अच्छे से ऐसा होल करूँगी मैं आराम से और इसमें इन्हें लगा दूँगी, बाद में इसमें मैं पानी दे दूँगी। तो थैलियाँ भी यूज हो गई हैं, अगर चल जाती हैं तो फिर इन्हें इसमें से निकाल के मैं थैलियों में से गमले में शिफ्ट कर दूँगी। और चलेंगी नहीं चलेंगी ये तो कम से कम है पंद्रह दिन के बाद पता चलेगा। अगर पंद्रह दिन में इनमें रूट आ गई तो देखते हैं चल जाएगी, और नहीं चली तो नहीं चली, कोई बात नहीं। और एक्सपेरिमेंट करने से ही पता चलता है कि आप में कितना हुनर है या नहीं है। तो जी लीजिए, सारे पौधे लग के तैयार हो गए हैं। अब मैं इनमें दे देती हूँ पानी और एक दो दिन यहीं रखे रहेंगे शेड में ही। उसके बाद मैं इन्हें धूप में रख दूँगी। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर देना। channel पर पहली बार आए हो तो channel को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियोज के लिए। तो आप भी करिए गार्डनिंग और खुश रहिए। जब आपको ऐसा लगे कि आप बोर हो रहे हैं तो अपने गार्डन में जाइए और कुछ काम करना शुरू कर दीजिए, आपकी बोरियत बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। बहुत अच्छा काम है, अपने पौधों से बात करिए, उनको देखिए, उनमें कोई बीमारी तो नहीं है, किस चीज़ की ज़रूरत है। जब आप उनके साथ बैठ के समय बिताएंगे ना तो बेजुबान भी बोलते हैं। महसूस करना कभी पौधों के साथ बैठ के कितना अच्छा लगता है। मैं हमेशा अपने पौधों के साथ थोड़ा समय बिताती हूँ। मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ। सभी को Radha Radha and bye bye.